नमस्कार दोस्तों, CSC VLE HELP में आपको बहुत बहुत स्वागत है। इस वीडियो में बात करने वाला हूँ, मैं बताने वाला हूँ आपको एक नए Multi Recharge Portal के बारे में जिसका नाम है Ulka Recharge. तो इस वीडियो में हम बात करेंगे क्या है Ulka Recharge Portal, कौन कौन से इसमें सर्विसेज है और कितना मिलता है आपको कमीशन, कैसा दिखता है इसका डैशबोर्ड, सारी चीज़ें एक एक करके इन डिटेल्स में। तो चलिए शुरू करते हैं। उससे पहले मैं बता दूं, अगर आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो कृपया इस रेड बटन पर क्लिक करके मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लें और इस बेल के आइकन को भी दबा दें ताकि मैं जो भी वीडियो लाऊं उनको नोटिफिकेशन जाता रहे सीधे आप तक। तो चलिए बात कर लेते हैं हम Ulka Recharge Portal की। तो इसका यूआरएल है ulka recharge dot in. तो लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, उस पर क्लिक करते ही कुछ इस तरह का वेबसाइट आपके सामने ओपन हो जाएगा। कुछ ऐसा दिखेगा इसका वेब पेज। यहाँ पे आपको लॉगिन का ऑप्शन सबसे पहले मिल जाएगा, जहाँ से आप लॉगिन करेंगे। वहीं अगर आप मोबाइल से काम करना चाहते हैं, एंड्रॉयड ऐप डाउनलोड करना चाहते हैं, तो आप यहाँ से जाके एंड्रॉयड ऐप डाउनलोड कर सकते हैं। और इनका एंड्रॉयड ऐप प्ले स्टोर में भी अवेलेबल है, तो वहाँ से भी आप Ulka Recharge सर्च करके ऐप डाउनलोड कर सकते हैं और लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में भी मिल जाएगा। लॉगिन करने के लिए आपको आईडी और पासवर्ड से लॉगिन करना पड़ेगा। जैसे ही आप लॉगिन करेंगे कुछ ऐसा दिखेगा आपको डैशबोर्ड। ऊपर यहाँ पर ट्रांजैक्शन की जो भी डिटेल्स हैं आपको मिल जाएंगी, स्नैप आपको मिल जाएंगी। जैसे टुडेज रिचार्ज, आज आपने कितना रिचार्ज करा, कस्टमर डिटेल्स, आज आपने कितने कस्टमर जोड़े, आज का स्टेटमेंट क्या रहा आज का, और आज का पेमेंट क्या रहा आपका, ये आप यहाँ से देख सकते हैं। लेफ्ट हैंड साइड में यहाँ पे आपको वर्किंग मेन्यू मिल जाएगा, जहाँ से एक आप जो भी इनके काम है वो कर लेंगे। सबसे पहले ऑप्शन है रिचार्ज का, जहाँ से जाके आप रिचार्ज से रिलेटेड जो भी एक्टिविटीज़ है उसे कर पाएंगे। यहाँ आप मोबाइल रिचार्ज कर सकते हैं, डीटीएच रिचार्ज कर सकते हैं, डेटा कार्ड रिचार्ज कर सकते हैं, पोस्टपेड बिल पेमेंट कर सकते हैं, इलेक्ट्रिसिटी बिल पेमेंट कर सकते हैं और लैंडलाइन आदि का बिल पेमेंट आप यहाँ से कर सकते हैं। ठीक है, वहीं उसके बाद आपको ऑप्शन मिल जाता है माई कमीशन का, जहाँ से जाके आप देख सकते हैं कि किस प्रोडक्ट और किस सर्विस पे आपको कितना कमीशन मिल रहा है, किस पे कमीशन है, किस पे नहीं है, ये सारा लिस्ट आप यहाँ से देख सकते हैं। उसके बाद ऑप्शन मिल जाता है आपको एसएमएस बेस्ड रिचार्ज का, तो अगर आप एसएमएस वाला रिचार्ज भी करना चाहते हैं तो यहाँ से कर सकते हैं। उसके बाद ऑप्शन है एप्लीकेशन का, जहाँ से आप जाके मोबाइल ऐप डाउनलोड कर सकते हैं। वहीं अगर आप मोबाइल ऐप से काम कर, करते हैं तो वहाँ पे डायरेक्टली आप यूपीआई के माध्यम से बैलेंस भी इसमें ऐड कर पाएंगे। ठीक है, उसके बाद ऑप्शन मिल जाता है मैनेजर का, यहाँ से जाके आप बैंक डिटेल्स वगैरह यहाँ पर सेट कर पाएंगे, मैनेज कर पाएंगे। अगर आप डिस्ट्रीब्यूटर हैं तो आप क्या काम करेंगे, यूज़र क्रिएट करेंगे, रिटेलर वगैरह जोड़ेंगे, तो उसका ऑप्शन आपको यहाँ पे मिल जाता है, ऐड कस्टमर, रिटेलर और डेबिट क्रेडिट का। तो रिटेलर आप ऐड भी कर सकते हैं, उसे डेबिट और क्रेडिट मतलब पैसा दे भी सकते हैं, बैलेंस दे भी सकते हैं और बैलेंस ले भी सकते हैं। कमीशन सेट करने के लिए यहाँ पे ऑप्शन मिल जाएगा। अगर आपने रिटेलर बना रखा है तो उनको आप कितना कमीशन देंगे वो आप यहाँ से सेट कर सकते हैं। और उसके बाद ऑप्शन मिल जाता है रिपोर्ट का, जहां से जाके आप देख सकते हैं कि आज आपने कितनी अर्निंग करी है, रिचार्ज रिपोर्ट क्या है आपका, ट्रांजैक्शन रिपोर्ट क्या है आपका, अकाउंट रिपोर्ट क्या है आपका और डेली रिपोर्ट क्या है।
पेमेंट का ऑप्शन उसके नीचे है, जहां से जाके आप पेमेंट वगैरह अपडेट करेंगे, पेमेंट रिक्वेस्ट डालेंगे, पेमेंट हिस्ट्री वगैरह चेक करेंगे। उसके बाद ऑप्शन मिल जाता है आपको यहाँ पे सपोर्ट का, जहाँ से सपोर्ट के लिए टिकट वगैरह रेस करेंगे या आपने पुराना टिकट वगैरह रेस कर रखा है तो उसकी हिस्ट्री वगैरह आप यहाँ से चेक करेंगे। तो ओवरऑल यही है इनका डैशबोर्ड। आगे बात करते हैं सर्विसेज की, तो ये एक Multi Recharge Portal है। तो यहाँ पे mobile recharge, DTH recharge, electricity bill payment और पोस्टपेड बिल पेमेंट आदि सर्विस यहाँ पे अवेलेबल है। कमीशन की बात करें तो यहाँ पे mobile recharge, DTH recharge, postpaid bill payment तीनों ही पे 3.5% का कमीशन मिलता है डिस्ट्रीब्यूटर को। वहीं इलेक्ट्रिसिटी बिल पेमेंट यहाँ पे कोई कमीशन नहीं है, साथ ही साथ यहाँ पे कोई सरचार्ज भी नहीं है। जितना आपको बिल में दिखेगा उतना ही आपको यहाँ पे पेमेंट करना है। कॉन्टैक्ट डिटेल्स की बात करें तो स्क्रीन पे आपको नंबर दिख रहा है। इससे ज़्यादा अगर कुछ जानना पूछना समझना है तो आप स्क्रीन पे दिए गए नंबर पे कॉल करके जान पूछ समझ सकते हैं। फिर आपको जमता है तो आप ये पोर्टल ले सकते हैं। दोस्तों ये रहा मेरा एक छोटा सा वीडियो Ulka Recharge Portal के ऊपर। आशा करता है वीडियो आपको अच्छा लगा और पसंद आएगा तो प्लीज़ से लाइक शेयर सब्सक्राइब जरूर करें। तब तक के लिए हैव नाइस डे। जय हिंद, जय भारत।